प्राइवेट कंपनी में आपका सबसे ज़्यादा प्रॉब्लम आता है ईओटी overhead crane से। इसीलिए दोस्तों मैं क्या करता हूँ, स्टेप बाय स्टेप वीडियो बना के आप लोगों को दे देता हूँ। और दोस्तों मेरा जो भी वीडियो रहता है ज़्यादातर मैं फॉल्ट के बारे में आप लोगों को बताता हूँ। आज भी एक फॉल्ट के बारे में आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों पहले क्वेश्चन को आराम से समझ लीजिए। मेन होस्ट का मोटर में आपका क्या होता है, जब हम लोग रिवर्स से फॉरवर्ड चलाते हैं, किससे चलाते हैं, मास्टर कंट्रोल से चलाते हैं। तो दोस्तों मेन होस्ट का मोटर में आपका क्या फॉल्ट आ रहा है, ड्राइवर आपको क्या बोल रहा है कि हम रिवर्स चला है या फॉरवर्ड चला है, लेकिन मोटर हमारा एक साइड घूम रहा है, दूसरा साइड नहीं घूम रहा है। ये क्या हो रहा है, ये कभी-कभी हो रहा है, दस मिनट बाद, एक घंटा बाद या दो घंटा बाद कभी-कभी हो रहा है। तो इसका फॉल्ट क्या है आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। तो दोस्तों वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखते रहिए, इससे क्या होगा आपका एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो जाएगा। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Technician Tapan youtube channel. दोस्तों बहुत फ्रेंड हमको बोल रहा है कि आपका जो सारा वीडियो है, सारा वीडियो हम लोगों को नहीं मिल रहा है। तो इस वीडियो में मैं उसको भी आप लोगों को समझा दे रहा हूँ कि जितना सारा मेरा वीडियो है वो आपको किस तरह मिलेगा। सबसे पहले आपको यूट्यूब ओपन करना है और यूट्यूब ओपन करने के बाद यहाँ पे जो सर्च वाला ऑप्शन है ना, जो ये सर्च वाला मार्किंग दिया हुआ है, इसमें आपको टच करना है। और टच करने के बाद यहाँ पे आपको Technician Tapan सर्च करना है। Technician Tapan आप टाइप कीजिएगा। टाइप करने के बाद आप इसको सर्च कर दीजिएगा। तो जब सर्च हो जाएगा तो मेरा देखिए वीडियो सब आ गया, लेकिन यहाँ पे जितना सारा वीडियो है कुछ कुछ वीडियो आएगा, उसके बाद आपका नहीं आएगा। तो इसके लिए क्या करना है, ये जो मेरा YouTube channel है, जैसे अभी शो हो रहा है कि दो सौ तेईस को वीडियो है, इसमें आपको क्लिक करना है। इसमें जब आप क्लिक कीजिएगा, क्लिक करने के बाद मेरा ही YouTube channel आपका खुल जाएगा। खुलने के बाद आपका ये जो वीडियो वाला ऑप्शन है, ये वीडियो वाला ऑप्शन में आपको क्लिक करना है। जब आप वीडियो वाला ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो जितना सारा वीडियो है मेरा सारा वीडियो आ जाएगा। और आप देखिएगा कोई भी वीडियो तो आपको देखने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। दोस्तों ये कमेंट और व्हाट्सएप में जो मैसेज आता है, इस वीडियो में मैं उसका रिप्लाई भी दे दिया हूँ। तो इस तरह मेरा जितना सारा वीडियो है वो आप देख लीजिएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। हर टॉपिक के ऊपर वीडियो है और उसके ऊपर लिखा हुआ भी है कि कौन सा टॉपिक में आपका वीडियो है। सिर्फ ऊपर में नाम पढ़ लीजिएगा, पढ़ने के बाद उसका डिटेल्स भी साइड में लिखा हुआ रहता है।
डिटेल्स देखने के बाद आप आराम से वीडियो देखिएगा तो कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। 223 को वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड किया हूँ और ये जो शॉर्ट वीडियो है, जो छोटा-छोटा वीडियो है, ये छोटा-छोटा वीडियो में जो प्रैक्टिकल में क्या-क्या होता है, ये शॉर्ट वीडियो में आपको प्रैक्टिकल वाला भी देखने के लिए मिल जाएगा। क्योंकि दोस्तों मैं जो भी वीडियो में आप लोगों को समझाता हूँ इसमें ज़्यादा प्रैक्टिकल मैं नहीं डालता हूँ, इसीलिए मैं शॉर्ट वीडियो डाल के आप लोगों को पहले ही दे चुका हूँ। इससे क्या होगा दोस्तों, जब शॉर्ट वीडियो आप देख लीजिएगा तो आपको काम करने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, अभी जो वीडियो के मेन पॉइंट है उसमें हम लोग चलते हैं। दोस्तों इंटरव्यू में किस टाइप का क्वेश्चन पूछा है उसको आपको बढ़िया से समझना है। जब तक आप क्वेश्चन को ठीक से नहीं समझिएगा उसका आंसर देने में काफ़ी दिक्कत हो जाएगा। दोस्तों अगर आप कोई भी कंपनी में इंटरव्यू दे रहे हैं, क्वेश्चन अगर आपको ठीक से समझ में नहीं आया है तो आप दोबारा पूछिएगा, उसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं होता है और आपको ज़्यादा घबराने की भी ज़रूरत नहीं है। आप आराम से रिलैक्स हो के इंटरव्यू दीजिएगा। क्या होता है दोस्तों, जब आपके अंदर से एक जो डर होता है ना, वो डर अगर नहीं रहेगा तो आपको जवाब देने पे भी काफ़ी आसान रहता है। इसीलिए दोस्तों मेरा जो व्हाट्सअप है, व्हाट्सअप पे भी मैं बहुत आदमी को अभी क्या करता हूँ, अभी क्वेश्चन दे देता हूँ और क्वेश्चन का क्या-क्या आंसर दे रहा है वो भी मैं देख लेता हूँ। इससे क्या होगा, जो लोग काम कर रहा है उन लोगों को काफ़ी आसान हो जाएगा। कोई भी प्राइवेट कंपनी में जब इंटरव्यू देने जाएगा तो उसको जवाब देने में कुछ भी दिक्कत नहीं होगा। उसके लिए भी मैं अपना व्हाट्सएप में क्लास दे देता हूँ। दोस्तों हम लोगों को पूछा गया है कि जो हमारा मेन होस्ट है, मेन होस्ट में रिवर्स और फॉरवर्ड दोनों आपका चल रहा है, लेकिन दोस्तों कभी-कभी क्या हो रहा है, ज़्यादा आरिया हो जा रहा है, मतलब ज़्यादा फॉरवर्ड साइड आपका चल रहा है। तो इसको हम लोग किस तरह ठीक करेंगे और किस तरह इंटरव्यू में जवाब देना है मैं आपको बता रहा हूँ। दोस्तों सबसे पहले आपको जानना पड़ेगा कि हमारा फेज वायरिंग कौन सा है, मतलब फेज सर्किट कौन सा है और हमारा कंट्रोलिंग कनेक्शन कौन सा है या आपका कंट्रोलिंग वायरिंग कौन सा है। दोस्तों जो हमारा फेज का कनेक्शन है, मतलब फेज का जो वायरिंग होता है, ये जो आर वाई बी है, आर वाई बी हमारा कहाँ से आता है, प्रोडक्टिव पैनल का मेन कॉन्ट्रैक्टर का आउटपुट से आता है। जब आपका प्रोडक्टिव पैनल का मेन कॉन्ट्रैक्टर ऑन हो जाता है, ऑन होने के बाद आपका चाहे main hoist, L T, C T, आपका एक्जुलरी होस्ट, सब में आपका थ्री फेज सप्लाई आ जाता है। मेन कॉन्टेक्टर जब तक ऑन नहीं होगा कोई भी पैनल में आपका थ्री फेज सप्लाई नहीं आता है। तो प्रोडक्टिव पैनल से जो हमारा थ्री फेज सप्लाई आया, आने के बाद क्या होता है दोस्तों, हर पैनल में आपका एमसीसीबी या आपका फ्यूज लगा हुआ रहता है। ये भी आपको देखना है कि जो हमारा मोटर है, ये जो हमारा मोटर है, मोटर हमारा कितना एचपी का है और मोटर का फुल लोड करंट कितना है। अगर करंट निकालना आपको नहीं आता है, उसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाया हूँ, उस वीडियो को आप देख लीजिएगा तो आपको हर मोटर का एम्पियर निकालना आ जाएगा, कुछ भी दिक्कत नहीं है। एक मिनट के अंदर में आपको सब कुछ समझ में आ जाता है। तो एमसीसीबी में आके रुका हुआ रहता है। जब आप एमसीसीबी को ऑन करते हैं तो आपका थ्री फेज सप्लाई जो रिवर्स फॉरवर्ड और ये जो ब्रेक के लिए आपका कॉन्टेक्टर लगा हुआ रहता है, इसका जो एमसीबी है, एमसीबी में आता है। तो उससे पहले दोस्तों क्या होता है, ये जो रिवर्स और फॉरवर्ड का पावर कॉन्टेक्टर है, पावर कॉन्टेक्टर में पहले आ जाता है, उसके बाद एक एमसीबी में आपका थ्री फेज सप्लाई आता है। ये किस में जाता है, ये ब्रेक थायरिस्टर जो हमारा लगा हुआ रहता है, ब्रेक थायरिस्टर में जाता है। ब्रेक थायरिस्टर किसके थ्रू आता है, ब्रेक थायरिस्टर के लिए एक कॉन्टेक्टर लगा हुआ रहता है जिसको हम लोग पावर कॉन्टेक्टर बोलते हैं। तो हमारा एक रिवर्स के लिए पावर कॉन्टेक्टर हो गया, एक फॉरवर्ड के लिए पावर कॉन्टेक्टर हो गया और एक ब्रेक थायरिस्टर के लिए पावर कॉन्टेक्टर हो गया। दोस्तों अगर आपका मेन होस्ट में कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आपका ये एमसीसीबी ट्रिप होगा, और दोस्तों ब्रेक में अगर कुछ भी प्रॉब्लम होगा तो आपका एमसीबी ट्रिप होगा। इसको दोनों अलग-अलग इसलिए कर दिया है कि जो हमारा ये ब्रेक थायरिस्टर का केबल है कभी-कभी शॉर्ट हो जाता है, शॉर्ट के चलते ये एमसीबी आपका ट्रिप हो जाता है। दोस्तों ये जो फेज सर्किट है, ये फेज सर्किट किस तरह काम कर रहा है वो भी मैं आपको बताऊंगा। उससे पहले दोस्तों आपको ये जो कंट्रोलिंग है, कंट्रोलिंग का कनेक्शन के बारे में आपको समझना पड़ेगा। तो हमारा कंट्रोलिंग सप्लाई किस तरह काम करता है eot overhead crane में, जो हमारा प्रोडक्टिव पैनल से 110 वोल्ट सप्लाई आया, 110 वोल्ट सप्लाई आने के बाद एक न्यूट्रल और एक फेज आता है और आपका एमसीबी में कनेक्शन होता है, एमसीबी का इनपुट में। एमसीबी तक आपका 110 वोल्ट सप्लाई आ गया। आने के बाद जब आप इस एमसीबी को ऑन कीजिएगा तो आपका कंट्रोलिंग सप्लाई चालू होगा। और ये जो कंट्रोलिंग सप्लाई है, कंट्रोलिंग सप्लाई को फेज सर्किट से कोई मतलब नहीं है। फेज आपका अलग रहता है, कंट्रोलिंग आपका अलग रहता है।
दोस्तों ये जो एमसीबी है, एमसीबी को जब हम ऑन करेंगे, ऑन करेंगे मतलब यहाँ पे हमारा एनसी बनेगा, तब हमारा ये जो न्यूट्रल सर्किट है, मतलब न्यूट्रल का जो हम लोग कनेक्शन करते हैं, ये हमारा जो रिवर्स फॉरवर्ड और ब्रेक के लिए जो कॉन्टेक्टर लगा हुआ है, इसका जो ए टू पॉइंट है, ए टू पॉइंट में आपका न्यूट्रल सप्लाई आ जाता है। दोस्तों इससे पहले मैं वीडियो बनाया हूँ कि ए टू पे भी आपका लिमिट स्विच का कनेक्शन होता है और फेज सर्किट से भी होता है। आज मैं फेज सर्किट से लिमिट स्विच का कनेक्शन किया हूँ। अगर न्यूट्रल वाला आपको कनेक्शन चाहिए तो मेरा वीडियो देख लीजिएगा, आपको मिल जाएगा। फेज का भी है और आपका न्यूट्रल का भी है, दोनों का आपका कोई दिक्कत नहीं, दोनों का मैं बना के रख दिया हूँ। तो इस तरह दोस्तों हमारा न्यूट्रल सर्किट काम कर रहा है। और फेज सर्किट हमारा किस तरह काम कर रहा है, जब हम एमसीबी को ऑन करेंगे, यहाँ पे एनसी बनेगा तो हमारा थर्मल ओवरलोड रिले में आ जाएगा। थर्मल ओवरलोड रिले जब तक हमारा एनसी बना रहेगा तब तक आपका मास्टर कंट्रोल में सप्लाई 110 वोल्ट आएगा। अगर कोई कारण से ये थर्मल ओवरलोड रिले आपका एनओ हो जाएगा तो मास्टर कंट्रोल में सप्लाई जाना बंद हो जाएगा। अगर मास्टर कंट्रोल में सप्लाई जाना बंद हो जाएगा तो आपका ये जो पावर कॉन्टेक्टर है, पावर कॉन्टेक्टर आपका काम नहीं करेगा। मतलब चाहे रिवर्स साइड हो या फॉरवर्ड साइड हो, कोई भी कुछ भी आपका काम नहीं करेगा, टोटली आपका पैनल स्टॉप हो जाएगा। तो हमारा जो ये थर्मल ओवरलोड रिले है, जब तक हमारा एनसी बना हुआ है तब तक आपको मास्टर कंट्रोल में 110 वोल्ट सप्लाई मिल रहा है। अभी दोस्तों जब हम रिवर्स साइड चलाएंगे, मतलब जो मास्टर कंट्रोलर है इसको हम एक नंबर में जब लगाएंगे तो ये मास्टर कंट्रोलर का किट हमारा एनसी बनेगा। जब ये एनसी बनेगा तो फेज सप्लाई हमारा लिमिट स्विच में आएगा और लिमिट स्विच जब तक हमारा एनसी बना रहेगा तभी आपका सप्लाई आगे आएगा। अगर कोई कारण से ये जो लिमिट स्विच में आपका एक किट लगा हुआ रहता है, ये किट एनओ हो जाएगा तो आपका रिवर्स साइड बंद हो जाएगा। अगर आपका ये जो लिमिट स्विच से एनसी एनओ हो गया और सप्लाई नहीं आ रहा है, इसका भी प्रॉब्लम आता है और आपका जो मास्टर कंट्रोलर का किट है इसमें से भी प्रॉब्लम आता है। एनसी बना हुआ है, एनसी जब तक बना हुआ है तब तक आपका ये जो टू सी टू मतलब ये जो हमारा फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर है, फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर का ये एनसी है, एनसी में इन हुआ फिर एनसी से आउट हुआ। जब तक ये एनसी रहेगा तब तक आपका रिवर्स का कॉन्टैक्टर ऑन होगा। अगर कोई कारण से आपका ये एनओ हो जाएगा तो आपका रिवर्स का कॉन्टैक्टर चालू नहीं होगा। दोस्तों same to same forward side पे भी होता है। तो आपको ये समझ में आ गया है कि हमारा रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर और फॉरवर्ड वाला कॉन्टैक्टर किस तरह काम करता है।
अभी दोस्तों ये जो ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर है, ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर किस तरह काम करता है वो भी आपको समझना पड़ेगा। जो आप रिवर्स साइड में मास्टर कंट्रोल को एक नंबर में लगा रहे हैं तो इसके साथ आपका दोस्तों क्या होता है, एक रिवर्स साइड का किट लगता है और उसके साथ आपका ब्रेक का भी किट लग जाता है। मतलब दोस्तों एक साथ आपका दोनों किट आपका एनसी होता है। जब आपका दोनों किट एनसी होता है उस टाइम आपका क्या होता है, एक रिवर्स का कॉन्टैक्टर पकड़ता है, मतलब एक रिवर्स का कॉन्टैक्टर ऑन होता है और उसके साथ दोस्तों ब्रेक का कॉन्टैक्टर ऑन होता है। ब्रेक का कॉन्टैक्टर कब ऑन होता है, अगर कोई कारण से ये रिवर्स का कॉन्टैक्टर आपका ऑन नहीं हुआ तो आपका ब्रेक का भी कॉन्टैक्टर ऑन नहीं होगा, किसी भी हाल में नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों ये जो हमारा रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर का एनओ पॉइंट है, एनओ पॉइंट से ब्रेक का कॉन्टैक्टर का इंटरलॉक दिया हुआ है। ये पहले क्या होगा, ये रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर ऑन होगा, यहाँ से जो सप्लाई आ रहा है और ब्रेक के लिए भी सप्लाई आ रहा है। जैसे ही ये ऑन होगा ये उस टाइम क्या होगा, ये जो एनओ पॉइंट है ये रिवर्स का, ये एनसी हो जाएगा। एनसी होगा तो तभी आपका ब्रेक का कॉन्टैक्टर ऑन होता है। इसी तरह दोस्तों eot overhead crane में आपका कनेक्शन दिया हुआ रहता है, आप मिला के देख लीजिएगा, चाहे आप रिवर्स साइड चलाइए या फॉरवर्ड साइड चलाइए, सेम टू सेम होता है। दोनों जो आपका पावर कॉन्टैक्टर है, ये दोनों पावर कॉन्टैक्टर का एनओ पॉइंट से ब्रेक का कॉन्टैक्टर का सप्लाई दिया हुआ रहता है। अगर दिया हुआ नहीं भी है फिर भी आप कनेक्शन कीजिएगा, फिर भी कुछ दिक्कत नहीं होगा। कोई कोई क्रेन में क्या होता है दोस्तों, ये जो ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर है, ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर नहीं रहता है। जो हमारे ये मोटर है, मोटर का टर्मिनल से ही थ्री फेज लेके ये ब्रेक थ्रस्टर को सप्लाई दे देता है। लेकिन दोस्तों स्टैंडर्ड कंपनी का क्रेन में अगर आप काम कीजिएगा तो ये ब्रेक के लिए कॉन्टैक्टर ज़रूर लगा हुआ रहेगा और इसका मास्टर कंट्रोल भी इसी टाइप का रहता है। मैं मास्टर कंट्रोल का भी वीडियो बनाया हूँ, वो भी अगर आप देखे नहीं हैं तो वो भी आप देख लीजिएगा, तो और इस सर्किट को समझने में आपको बहुत आसान रहेगा। अभी दोस्तों ये सर्किट के बारे में तो हम लोग समझ लिए हैं, अभी फॉल्ट के बारे में समझना है कि फॉल्ट आएगा तो हमको क्या-क्या करना है, ये है हमारा मेन इम्पोर्टेंट। अगर आप फॉल्ट के बारे में जान जाइएगा तो आपको कुछ भी दिक्कत नहीं होगा, आराम से आप कोई भी eot overhead crane में काम कर सकते हैं। अभी दोस्तों जब आप रिवर्स साइड चल रहा है और फॉरवर्ड साइड भी चल रहा है तो कभी-कभी क्या हो रहा है दोस्तों, आपका ये जो फॉरवर्ड साइड मतलब आरिया साइड होता है, मतलब आपका नीचे तरफ जाता है, तो ज़्यादा आपका नीचे चला जा रहा है लेकिन ऊपर नहीं आ रहा है। इसका मतलब है दोस्तों ये जो एनसी है या लिमिट स्विच है या मास्टर कंट्रोलर का किट है, ये तीनों में आपका क्या हो रहा है, किसी एक में थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रहा है। मतलब चाहे आप लिमिट स्विच का किट में देखिएगा तो थोड़ा सा डस्ट उस्ट बैठ जाएगा, तो कभी-कभी टच होता है, कभी-कभी नहीं होता है। ये प्रॉब्लम मैं सॉल्व कर चुका हूँ। तब उस टाइम क्या होता है कि रिवर्स का आपका कॉन्टैक्टर ऑन नहीं होता है, और एनसी पे भी सेम प्रॉब्लम होता है और मास्टर कंट्रोल पे भी सेम प्रॉब्लम होता है। कभी-कभी आपका किट घिस जाता है तो ठीक से टच नहीं होता है। लेकिन दोस्तों ये जो आपका कभी-कभी टच नहीं होता है, इसका इफेक्ट किस में आता है? इसमें होता है कि आपका रिवर्स साइड चल नहीं पाता है और फॉरवर्ड साइड आपका चल जाता है। उस टाइम दोस्तों क्या होता है, उस टाइम आपका आरिया होने लगता है। इसलिए कि जो हमारे ये ब्रेक थायरेस्टर है, ब्रेक थायरेस्टर आपका ये क्या होता है, ये आपका कभी-कभी थोड़ा सा उठ के रह जाता है, या ब्रेक अगर आपका थोड़ा सा ढीला है तो आरिया होने लगता है। इसीलिए दोस्तों ये फॉल्ट आता है। तो अभी हमारा रिवर्स साइड नहीं चल रहा है, फॉरवर्ड साइड चल रहा है। तो ड्राइवर जो क्या करता है, रिवर्स साइड चला रहा है या फॉरवर्ड साइड चला रहा है, तुरंत क्या करता है, आपका फॉरवर्ड साइड चलाते चलाते रिवर्स साइड आपका मास्टर कंट्रोल लगा देता है, एक नंबर, दो नंबर, तीन नंबर में। तो ये रिवर्स साइड का जब कॉन्टैक्टर ऑन नहीं होता है उस टाइम क्या होता है, ये ब्रेक थायरिस्टर जो है थोड़ा सा ढीला या थोड़ा सा उठा हुआ रहता है, तो क्या होता है कि ये आरिया होने लगता है। उस टाइम हम लोगों को क्या महसूस होता है कि हमारा ज़्यादा आरिया हो जा रहा है, मतलब आरिया तरफ ज़्यादा चल रहा है और रिवर्स साइड चल नहीं रहा है। तो इसका भी एक बहुत आसान उपाय है समझाने का और समझने का। रिवर्स साइड मान लीजिए कि किसी भी हाल में आपका चल ही नहीं रहा है या कभी-कभी चल रहा है, तो उस टाइम आपका क्या हो रहा है, आपका ये जो फेज सप्लाई है, फेज सप्लाई में क्या हो रहा है, ये हमारा फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर है पावर का, और ये रिवर्स का है, और ये ब्रेक का है। जब आप ये जो फॉरवर्ड वाला कॉन्टैक्टर है, ये फॉरवर्ड वाला कॉन्टैक्टर तो आपका ऑन हो गया। ऑन होने के बाद जब आप रिवर्स साइड मास्टर कंट्रोल को लगा दिए तो ये लग गया। इसका जो किट है, ये किट कोई कारण से आपका तीन गो आर वाई बी सप्लाई है, एक दो दो फेज सप्लाई आपका ठीक से नहीं जा रहा है और आपका एक फेज जा रहा है, या एक फेज नहीं जा रहा है, दो फेज जा रहा है। <clears throat> लेकिन दोस्तों उस टाइम आपका क्या होता है कि मोटर में आपका थ्री फेज सप्लाई नहीं पहुंचता है। जब आपका मोटर में थ्री फेज सप्लाई नहीं पहुंचेगा उस टाइम क्या होता है, ये जो हमारा एम सी सी बी है, एम सी सी बी का इन जो आउटपुट है, आउटपुट से आपका ब्रेक के लिए सप्लाई दिया हुआ है। तो उस टाइम आपका क्या होगा, मोटर तो आपका घूमेगा नहीं, लेकिन ये जो ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर है ये तो आपका ऑन हो जाएगा। मतलब रिवर्स तो ऑन हुआ ही है, उसके साथ आपका <clears throat> ब्रेक वाला भी कॉन्टैक्टर ऑन हो गया। तो इसमें थ्री फेज सप्लाई आपका जा नहीं पा रहा है, या आपका चाहे दो फेज जा रहा है या एक फेज नहीं जा रहा है, तब क्या होता है, ये ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर आपका ऑन हो जाता है। जब ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर आपका ऑन हो जाएगा तब तो ऑटोमेटिकली आरिया ही होगा, हाबिस किसी भी हाल में नहीं होगा। क्योंकि दोस्तों रिवर्स वाला कॉन्टैक्टर से तो आपका सिंगल फेज हो चुका है। जब आपका सिंगल फेज हो जाएगा तो ब्रेक काम करने लगेगा, रिवर्स और ब्रेक वाला कॉन्टैक्टर आपका जब काम कर जाएगा तब आपका आरिया होगा, किसी भी हाल में हाबिस नहीं होगा। और ये फॉल्ट आपको ज़्यादा क्रेन में मिलेगा। क्या क्या फॉल्ट मिलेगा, ये जो एनसी पॉइंट है, एनसी पॉइंट आपका ख़राब हो जाता है और एनसी पॉइंट जब ख़राब हो जाएगा तो रिवर्स साइड नहीं चलेगा। लेकिन दोस्तों जो रिवर्स साइड आपका नहीं चलेगा वो अगर या कभी-कभी आपका नहीं चल रहा है, ये किसके चलते हो रहा है, ज़्यादातर आपका सिंगल फेज में। जब आपका सिंगल फेज होने लगेगा मोटर तब आपका ब्रेक का कॉन्टैक्टर ऑन होगा और सिर्फ आरिया ही चलेगा, हाबिस किसी भी हाल में नहीं चलेगा। इसीलिए ये प्रॉब्लम क्या होता है कि कभी-कभी होता है, ये किट का अगर प्रॉब्लम रहेगा तो। अगर ये किट का प्रॉब्लम नहीं है तब भी एक और फॉल्ट होता है। क्या होता है, ये जो हमारा एमसीसीबी है ना, एमसीसीबी में क्या होता है, कभी लूज हो जाता है या एमसीसीबी का दो पोल में आपका सप्लाई आता है, एक पोल में नहीं आता है। और ये कॉन्टैक्टर पे भी क्या होता है, दो फेज में आपका सप्लाई जा रहा है लेकिन एक फेज में आपका सप्लाई नहीं जा रहा है। उस टाइम आपका मोटर तो ऑन हो जा रहा है लेकिन मोटर में आपका तीन फेज के जगह दो फेज जा रहा है, तो मोटर आपका नहीं चल पा रहा है, लेकिन आपका दो फेज में थायरेस्टर आपका चालू हो जाता है। और दो फेज दे के आप थायरेस्टर में देखिएगा ज़्यादा प्रेशर नहीं ले पाता है, लेकिन थायरेस्टर आपका दो फेज में उठने लगता है। तो ये जो कॉन्टैक्टर है, ये कॉन्टैक्टर का जो ये इनपुट है, इनपुट में यहाँ से आपका कितना फेज आ रहा है, दो फेज आ रहा है। तो दो फेज आने से क्या होगा, आपका ये जो ब्रेक थायरेस्टर है, ब्रेक थायरेस्टर आपका उठ जाएगा। उस टाइम क्या होगा, आपका हाबिस तो होगा नहीं, डायरेक्ट आपका आरिया ही होगा। इसीलिए आपको ड्राइवर बोलता है कि आपका कभी-कभी ये प्रॉब्लम आ रहा है, ये हमेशा प्रॉब्लम नहीं आ रहा है। और इसी चीज़ को आपको बहुत अच्छा से समझना है कि आखिर हो क्या रहा है, क्यों ऐसा हो रहा है। हम एनसी चेक कर लिए, लिमिट स्विच चेक कर लिए, उसके बाद आपका रिवर्स का किट चेक कर लिए, फिर भी प्रॉब्लम सॉर्ट आउट नहीं हो रहा है। और हम जो आगे इंटरव्यू दे रहे हैं, इंटरव्यू जिसके पास दे रहे हैं वो भी बोल रहा है ठीक से आंसर नहीं दे पा रहा है। तो जब आपका सिंगल फेज होगा, सिंगल फेज कहाँ पे होगा, चाहे आपका रिवर्स का कॉन्टैक्टर में होगा। जब आपका रिवर्स का कॉन्टैक्टर में होगा तभी आपका आरिया ज़्यादा होगा, आपका फॉरवर्ड मतलब रिवर्स साइड नहीं चलेगा।
जब फॉरवर्ड का कॉन्टैक्टर आपका ऑन होगा और रिवर्स का ऑन नहीं होगा तभी ये प्रॉब्लम आएगा, क्योंकि ब्रेक थायरिस्टर आपका काम कर जाता है। तो जिस तरह दोस्तों मैं आप लोगों को समझाया हूँ, सेम टू सेम आपको समझाना है, तभी क्या होगा, कोई भी कंपनी में आप इंटरव्यू दीजिएगा तभी तो वो आपके एक्सपीरियंस को बोलेगा कि हाँ बहुत अच्छा से समझाया है। जब तक ये चीज़ आप बना के नहीं समझाइएगा, आप किसी भी हाल में मुंह का बात से आप नहीं समझा सकते। आप आराम से बात करके कितनों भी बोल लीजिए, आगे वाला आदमी समझेगा ही नहीं कि आखिर यहाँ पे हो क्या रहा है। और अगर आप डायग्राम बना के जब समझाइएगा तब आगे वाला आदमी को समझ में आएगा कि इसको अच्छा नॉलेज है और अच्छा काम जानता है। इसी तरह दोस्तों होता है एक्सपीरियंस। अगर आपके पास एक्सपीरियंस अच्छा रहेगा तो काम भी आपको अच्छा अच्छा मिलेगा, कोई नहीं रोक सकता है। एक्सपीरियंस का ही वैल्यू होता है। और दोस्तों एक बात मैं आप लोगों को बोल रहा हूँ, अगर इस वीडियो में कुछ भी दिक्कत है या कुछ भी आपको समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट करके हमको ज़रूर बता सकते हैं, उसके लिए कुछ भी दिक्कत नहीं है। दोस्तों अगर वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा।